नमस्कार, education 360 degree में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे लोकतांत्रिक व्यवस्था का संकट के ऊपर। अर्थात अनुच्छेद तीन सौ बावन का उपयोग करते हुए भारत में 1975 की सरकार ने एक आपातकाल की घोषणा की थी। उस आपातकाल की घोषणा के कारण क्या-क्या समस्याएँ उस समय भारतीय राजनीति में हुई, भारत में हुई, उन पर आज हम पूर्ण रूप से, विस्तारित रूप से चर्चा करेंगे। देखें, भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ बावन ये कहता है कि यदि भारत के राष्ट्रपति को ऐसा आभास होता है और वो सेटिस्फाई हो जाते हैं कि भारत की या उसके किसी भी एक भाग की सुरक्षा को युद्ध या किसी बाह्य आक्रमण के वजह से या आंतरिक रूप से आंतरिक सशस्त्र विद्रोह के कारण कोई सुरक्षा को खतरा है, तो ऐसी स्थिति में भारत के राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग करते हुए राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं। और ऐसा पहली बार भारतीय संविधान में, भारतीय राजनीति में अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग करते हुए सन उन्नीस सौ पिचहत्तर में 25 जून सन 1975 को आपातकाल की घोषणा की गई थी। और ये जो आपातकाल सन 1975 में लगाया गया, इसकी जो पृष्ठभूमि थी ये किन कारणों से लगाया गया था, इसकी सबसे पहली जो पृष्ठभूमि थी आर्थिक संकट। आर्थिक संकट पर अभी हम फुल डिटेल में चर्चा करेंगे। इसके बाद जो आपातकाल की दूसरी पृष्ठभूमि थी वो थी गुजरात और बिहार के आंदोलन। इन आंदोलनों ने भी आपातकाल लगाने के लिए बहुत बड़ा रोल अपना अदा किया था। साथ ही साथ एक तीसरा, अन्य तीसरा एक कारण था जो सरकार और न्यायपालिका के संघर्ष से संबंधित था। इन तीनों कारणों ने मिलकर 1975 में ऐसी सिचुएशंस क्रिएट कर दी थी, ऐसी परिस्थितियाँ बना दी थी जिसकी वजह से सरकार ने आपातकाल की घोषणा कर दी थी। आइए एक एक करके चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम आर्थिक संकट पर बात करते हैं कि आर्थिक संकट ने किस तरह से आपातकाल के लिए एक पृष्ठभूमि तैयार करी। देखें, सन 1971 में भारत और पाकिस्तान का एक युद्ध हुआ था, जिस भारत और पाकिस्तान के युद्ध की वजह से ये सन 1971 में जो भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था, उस समय पूर्वी जो पाकिस्तान था और पश्चिमी जो पाकिस्तान था, इन दोनों के बीच में जो खींचातानी चल रही थी, खींचतान चल रही थी, उससे ये संबंधित था। और 1971 में भारत ने बांग्लादेश का साथ देते हुए बांग्लादेश का जो निर्माण हुआ 1971 के युद्ध के बाद, जो कि पाकिस्तान से अलग होकर बना था, इसमें भारत ने बांग्लादेश का साथ दिया था और 1971 के इस भारत पाकिस्तान के युद्ध के बाद बांग्लादेश से बहुत सारे जो शरणार्थी थे वो बॉर्डर क्रॉस कर कर भारत में आए, जिसकी वजह से भारतीय जो अर्थव्यवस्था थी उस पर एक बहुत भारी बोझ पड़ा। भारी बोझ पड़ने के कारण यहाँ लगभग 80 लाख लोग पूर्वी पाकिस्तान की सीमा को पार करके भारत आए थे, जिनके खाने पीने और अन्य प्रकार की व्यवस्थाओं को करने में भारत की अर्थव्यवस्था पर एक बहुत भारी बोझ पड़ा था, जिसकी वजह से काफ़ी समस्याएँ भारत में खड़ी हुई थीं। और साथ ही साथ उस समय भारत ने पाकिस्तान के साथ जो युद्ध किया उसमें अमेरिका जो है भारत के साथ ना होकर पाकिस्तान के साथ था उस समय, और अमेरिका ने भारत पर बहुत सारे उस समय प्रतिबंध लगाए। साथ ही साथ भारत को जिस तरह से सहायता दे रहा था पहले अमेरिका, वो सहायता देना बंद कर दी थी। इसके अलावा देखें, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसी समय जब 1971 की हम बात कर रहे हैं तो उसी समय अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल की जो कच्चे तेल की कीमतें थीं वो कई गुना बढ़ गई थीं। कच्चा तेल काफ़ी महंगा हो गया था, जिसकी वजह से अन्य जो खाने पीने की चीज़ें थीं उन पर महंगाई का एक बहुत बड़ा रोल होता है। देखें, अर्थशास्त्र में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में यदि तेल की कीमतें ऊपर या नीचे जाती हैं तो उससे महंगाई ऊपर या नीचे होती है, प्रभावित होती है। तो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में जब तेल की कीमतें इस अवधि में बहुत बढ़ गई थीं, जिसकी वजह से खाने पीने की चीज़ों में काफ़ी दामों में उनके वृद्धि हुई थी, और ये वृद्धि इतनी ज़्यादा हो गई थी कि सन 1973 में खाने पीने की जो चीज़ें थीं वो लगभग 23 परसेंट तक, 23 फीसदी तक ऊपर चली गई, और सन 1974 आते आते ये खाने पीने की चीज़ों में लगभग 30 फीसदी का इजाफा हुआ था। और इस मूल्य वृद्धि के कारण लोगों में भारी रोष था। क्यों? क्योंकि कारण ये था कि सन 1971 के जो लोकसभा चुनाव हुए थे, उन लोकसभा चुनावों में कांग्रेस ने एक नारा दिया था गरीबी हटाओ का। उस गरीबी हटाओ के नारे के कारण जो गरीब लोग थे, गरीब तबका जो था, उसने बहुत सुनहरे सपने उस समय देखे। उन्हें ऐसा लग रहा था कि यदि कांग्रेस 1971 के लोकसभा चुनावों में जीत जाती है, हम कांग्रेस को 1971 में जिता देते हैं, तो 1971 के चुनावों के बाद हमारी स्थिति बदल जाएगी, हमारी गरीबी दूर हो जाएगी। इस कारण से इस गरीबी हटाओ का नारा बहुत सक्सेसफुल रहा था 1971 के चुनाव में, और कांग्रेस को भारी मात्रा में बहुमत प्राप्त हुआ था। लेकिन हुआ जस्ट इसका उल्टा। 1971 के चुनावों के बाद जो लोग थे, गरीब जो लोग थे, उनकी स्थिति में किसी भी प्रकार का कोई सुधार नहीं आ रहा था। उन पर आर्थिक बोझ जो है वो पड़ता चला जा रहा था और उस आर्थिक बोझ में भारत पाकिस्तान युद्ध, कच्चे तेल की कीमतों का बढ़ना, साथ ही साथ खाने पीने की चीज़ों में बहुत ज़्यादा महँगाई सामने आना, ये ऐसी चीज़ें थीं जिसकी वजह से गरीब लोग बहुत ही ज़्यादा परेशान हो रहे थे, बहुत ही ज़्यादा दिक्कतों का सामना कर रहे थे। ऐसे में सरकार ने क्या किया, जब इतनी ज़्यादा मूल्य वृद्धि हो रही थी, इतना ज़्यादा खर्चा हो रहा था, अर्थव्यवस्था संभल नहीं रही थी, तो ऐसी स्थिति में सरकार ने अपने खर्चों को कम करने के लिए अपने कर्मचारी, जो उनके सरकारी कर्मचारी थे, उन सरकारी कर्मचारियों के वेतन को स्टॉप किया, रोक लिया। और इस वेतन के स्टॉप होने के कारण उस समय जो सरकारी कर्मचारी थे उनमें बहुत ही ज़्यादा गुस्से का माहौल था। क्यों? क्योंकि देखिए, किसी की भी वेतन को ना मिलना, किसी भी व्यक्ति को उसका वेतन ना प्राप्त होना एक बहुत बड़ी समस्या है। ऐसे में सरकारी जो लोग थे, सरकारी जो कर्मचारी थे, उनका वेतन जो सरकार ने रोक दिया था, जिसकी वजह से सरकारी कर्मचारी भी अपनी ही सरकार के बहुत खिलाफ थे। इसके बाद देखें 1972-73 में मानसून बहुत पूरी तरह से असफल रहा था, बहुत ज़्यादा मानसून सक्सेस नहीं रहा था, जिसकी वजह से कृषि की पैदावार में बहुत भारी गिरावट आई थी। अब कृषि की पैदावार में गिरावट आई, खाद्यान्न का जो उत्पादन था वो लगभग आठ प्रतिशत तक कम हो गया, जिसके कारण देश की जो बदहाल स्थिति थी उसके कारण बहुत ही ज़्यादा देश बदहाल होता चला गया और पूरे देश में असंतोष का जो माहौल था वो धीरे-धीरे कर कर गरमाने लगा। और साथ ही साथ ऐसे स्टेट और ऐसे राजनीतिक दल जो कि गैर कांग्रेसी थे, उन्होंने जनता को लेकर, जनता में कांग्रेस के इन नीतियों को लेकर आवाज़ उठाना शुरू की और जनता को सरकार के विरोध में खड़ा करना शुरू किया। साथ ही साथ इस समय इस पूरे सिनेरियो में जो मार्क्सवादी राजनीति करने वाले लोग थे, मार्क्सवादी जो समूह थे, वो भी बहुत ज़्यादा सक्रिय थे। उन्होंने, उन समूहों ने क्या किया कि राजनीतिक प्रणाली और पूंजीवादी जो व्यवस्था थी उसे पूरी तरह से ख़त्म करने के लिए प्रयास भी किए थे और जो राज्य विरोधी तकनीकें थीं उनका पूरा पूरा इस्तेमाल किया था, जिसकी वजह से सरकार को इस दौरान, इस पूरी टाइम पीरियड के अंदर ऐसा लगने लगा था कि ये लोग सरकार के विरोध में हैं, सीधे-सीधे सरकार के विरोध कर रहे हैं। इसके बाद देखें गुजरात और बिहार के आंदोलन, आपातकाल की पृष्ठभूमि जो तैयार की गई वो गुजरात और बिहार के आंदोलनों ने भी तैयार की थी। हम चर्चा कर लेते हैं कि गुजरात और बिहार के आंदोलनों ने किस प्रकार से आपातकाल के लिए एक पृष्ठभूमि तैयार की। देखें, गुजरात और बिहार जो ऐसे दो स्टेट थे उस समय जहां पर गैर कांग्रेसी सर, इन दोनों ही स्टेटों में गैर कांग्रेसी सरकार नहीं थी, यहाँ कांग्रेस की सरकार चल रही थी और यहाँ पर जो सरकार असफल हो रही थी, अब महँगाई को कम करने में असफल हो रही थी, खाने पीने के दामों को, खाने पीने की जो चीज़ें थी उनके दामों को कम करने में असफल हो रही थी, तो इन दोनों ही स्टेटों में, गुजरात और बिहार, इन दोनों ही स्टेटों में यहाँ जो स्टूडेंट थे, स्टूडेंट जो रहने वाले थे, उन्होंने उन्नीस सौ जनवरी 1974 में बहुत ही गुजरात के अंदर जो छात्र थे उन्होंने एक आंदोलन को बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ाना शुरू किया। और उन्होंने क्या किया कि 1974 में जो जनवरी का महीना आया, उस समय गुजरात के जो छात्र थे उन्होंने खाने पीने की चीज़ों, खाने पीने के तेल और खाने पीने की जो अन्य आवश्यक चीज़ें थीं उनमें, उनके दामों में जो बढ़ोतरी हो रही थी, उन दामों की बढ़ोतरी पर और साथ ही साथ भ्रष्टाचार के खिलाफ, सरकार के खिलाफ एक आंदोलन छोड़ छेड़ दिया था। और ये आंदोलन इतना ज़्यादा तेज स्तर पर चला जिसकी वजह से गुजरात के अंदर राष्ट्रपति शासन लगाना पड़ा और सरकार ने राष्ट्रपति शासन को लागू किया, जिसकी वजह से जो विपक्षी दल थे, गुजरात के जो विपक्षी दल थे, उन्होंने ये डिमांड की कि भाई गुजरात की राज्य की जो विधानसभा है उस विधानसभा के लिए दोबारा से चुनाव कराए जाने चाहिए। ऐसे में कांग्रेस के एक, कांग्रेस के समय जो कांग्रेस के विभाजन से पहले मोरारजी देसाई जो थे कांग्रेस के बहुत विरोधी रहे, उन्होंने इस दौरान विपक्षी दल के तौर पर, विपक्षी व्यक्ति के तौर पर इन्होंने कांग्रेस की सरकार का, इंदिरा गांधी का बहुत ही विरोध किया। और फाइनली हुआ ये कि 1975 के जून माह में, जून महीने में गुजरात की विधानसभा के लिए चुनाव कराए गए, जिसके नतीजे एकदम साफ थे, महँगाई के खिलाफ थे, जिसमें कांग्रेस को बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा। और गुजरात के इन आंदोलनों के बाद कांग्रेस को जो हार का सामना करना पड़ा था, इसके कारण इंदिरा गांधी के दिमाग में एक रोष था। इंदिरा गांधी को ऐसा लग रहा था कि ये जितने भी आंदोलन हो रहे हैं सीधे-सीधे शायद हमारी सरकार के खिलाफ हो रहे हैं। इसके बाद इसी समय, इसी दौरान गुजरात में जब ये छात्र आंदोलन चल रहे थे, उसी दौरान बिहार में भी कांग्रेस की सरकार थी और 1974 का जो मार्च का महीना आया, इस मार्च के महीने में यहाँ पर जो छात्र थे उन्होंने बढ़ती हुई कीमतों, खाने पीने के सामान का अभाव था, बेरोज़गारी और भ्रष्टाचार के खिलाफ बिहार के छात्रों ने भी एक आंदोलन छेड़ दिया। और ये आंदोलन धीरे-धीरे छोटे स्तर पर चल रहा था, लेकिन छात्र जो नेता थे इन्होंने जयप्रकाश नारायण जयप्रकाश नारायण जेपी से एक आग्रह किया। हालाँकि जयप्रकाश नारायण उस समय तक अपनी सक्रिय राजनीति से बहुत ज़्यादा करीब नहीं थे, सक्रिय राजनीति से वो लगभग संन्यास ले चुके थे, उसे छोड़ चुके थे। लेकिन क्योंकि ये मुद्दा भ्रष्टाचार के खिलाफ था, बेरोजगारी के खिलाफ था, बढ़ती महंगाई के खिलाफ था, खाने पीने की कीमतें, खाने पीने की वस्तुओं की जो कीमतें बढ़ रही थी उनके खिलाफ था, इसलिए जयप्रकाश नारायण ने इन छात्रों का निमंत्रण स्वीकार किया, बुलावा एकदम स्वीकार किया और जो बिहार का ये छात्र आंदोलन चल रहा था मार्च 1974 में, इसको लीड करना उन्होंने शुरू कर दिया। अब देखिए, एक बहुत बड़े लीडर इस आंदोलन से जुड़ गए। जयप्रकाश नारायण का इस आंदोलन से जुड़ना एक तरह से ऐसा था जैसे किसी भी छोटी मोटी चीज़ को एक हाथी के द्वारा खिंचवाना। तो जयप्रकाश नारायण ने जैसे ही बिहार के छात्रों के आंदोलन की अगुवाई की, लीडरशिप इनके हाथ में आई उस आंदोलन की, तो इन्होंने यह आंदोलन बहुत लार्ज स्केल पर चलाना शुरू किया। और साथ ही साथ छात्र आंदोलनों में एक जो अपील की गई थी उस समय जेपी ने एक अपील की कि भाई सरकार के खिलाफ, सरकार के इस आंदोलन में लोग शामिल हों। और जयप्रकाश नारायण ने बिहार की जो कांग्रेस सरकार थी उस कांग्रेस सरकार को पूरी तरह से ख़त्म करने, बर्खास्त करने की मांग की। क्यों? क्योंकि वो कहीं भी आर्थिक स्तर पर महंगाइयों को कम नहीं कर पा रही थी, महंगाई को कम नहीं कर पा रही थी, महंगाई को कंट्रोल नहीं कर पा रही थी। ऐसी स्थिति में जयप्रकाश नारायण ने कांग्रेस को बर्खास्त करने की मांग की और उन्होंने यह कहा कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक इन तीनों ही क्षेत्रों में कुछ सुधार की आवश्यकता है, सामाजिक स्तर पर भी, आर्थिक स्तर पर भी और साथ ही साथ राजनीतिक स्तर पर भी कुछ सुधार की गुंजाइश है, उस सुधार को करना चाहिए। और इस सुधार को, इन तीनों ही क्षेत्रों में जो सुधार करने की बात जयप्रकाश नारायण ने की, उसे उन्होंने संपूर्ण क्रांति का नारा दिया और संपूर्ण क्रांति का जो सिद्धांत था जयप्रकाश नारायण का, इसी दौरान दिया गया। और उनका ये मानना था यदि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक दायरे में संपूर्ण क्रांति होती है तो उससे सच्चे लोकतंत्र की स्थापना की जा सकेगी। और इस पूरे आंदोलन को लेकर बिहार की जो सरकार थी उसके खिलाफ लगातार घेराव हुआ, बंद हुई, हड़तालें हुई और साथ ही साथ ये सिलसिला बहुत तेज़ी से बढ़ता चला गया। और हुआ ये कि जो जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में ये बिहार का आंदोलन चल रहा था, ये आंदोलन धीरे-धीरे कर कर दिल्ली आया और दिल्ली में बड़े स्तर पर, राजनीतिक स्तर पर रैलियां की गईं। और 1975 में जब ये 25 जून 1975 को आपातकाल की घोषणा की गई थी, उस दिन दिन में जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में एक रामलीला मैदान में एक रैली का आयोजन किया जा रहा था, जिसमें कांग्रेस की लीडर इंदिरा गांधी को ऐसा लगने लगा था कि शायद ये किसी ना किसी तरीके से आंतरिक रूप से गड़बड़ी हो सकती है और उस गड़बड़ी के चलते, उस गड़बड़ी की आशंका के चलते इंदिरा गांधी ने राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी थी। देखें, ये जो राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा सन 1975 में की गई थी, इसके लिए इसी दौरान एक बहुत मुख्य कारण, आपातकाल की पृष्ठभूमि पर एक बहुत मुख्य कारण जो काम कर रहा था वो था 1974 की रेलवे की हड़ताल का होना। देखें, रेलवे के कर्मचारी 1974 में, देखें रेलवे एक ऐसा महकमा है जो कि बहुत ही बड़ा महकमा है, इसमें कर्मचारियों की संख्या बहुत ज़्यादा है। रेलवे कर्मचारियों के संघर्ष से संबंधित एक समिति थी, राष्ट्रीय समन्वय समिति। उस राष्ट्रीय समन्वय समिति ने जॉर्ज फर्नांडिस के नेतृत्व में रेलवे के जो कर्मचारी थे उनके हक के लिए, उनके बोनस और सेवा से जुड़ी हुई जो शर्तें थीं उनको लेकर एक राष्ट्रव्यापी हड़ताल का आयोजन किया था। और ये जो बोनस और सेवा से जुड़ी हुई शर्तें थीं, इन शर्तों को लेकर सरकार के पास ये राष्ट्रीय समन्वय समिति गई और सरकार पर दबाव बनाने के लिए हड़ताल की, जबकि सरकार ने इन मांगों को मानने से ही मना कर दिया था, इन चीज़ों को मानने से मना कर दिया। और सरकार ने क्या किया, फाइनली मई 1974 में रेलवे के जो कर्मचारी थे वो हड़ताल पर गए, लेकिन सरकार ने इस हड़ताल को ही गैरकानूनी घोषित कर दिया। उन्होंने यह कहा कि ये जो हड़ताल की जा रही है रेलवे के कर्मचारियों के द्वारा, यह गैरकानूनी है और जो कर्मचारी थे उनकी मांगों को पूरी तरह से मानने से इनकार कर, कर दिया था। देखिए, आपातकाल की जो पृष्ठभूमि तैयार करने में तीसरा बहुत अहम कारण था, वो था सरकार और न्यायपालिका के बीच में संघर्ष। इस दौरान, इस टाइम पीरियड के अंदर सरकार के सामने तीन प्रश्न और न्यायपालिका के सामने तीन प्रश्न जो थे वो बहुत तेज़ी से उभर कर सामने आए। पहला प्रश्न ये था कि क्या संसद मौलिक अधिकारों में कटौती कर सकती है? इस सवाल का जवाब, सरकार के इस सवाल का जवाब न्यायपालिका के पास था। और दूसरा जो सवाल था वो ये था कि क्या संसद संविधान में संशोधन करके संपत्ति के अधिकार में काट छांट कर सकती है, उसे कम कर सकती है क्या? इसके अलावा तीसरा जो प्रश्न था वो ये था कि क्या संसद नीति निदेशक सिद्धांतों को प्रभावी बनाने के लिए मौलिक अधिकारों में कमी कर सकती है? इन तीनों ही प्रश्नों का जवाब न्यायपालिका को, भारतीय न्यायपालिका को देना था। और देखें, ये जो तीन प्रश्न उठकर सामने आए, इन तीनों प्रश्नों का जवाब सर, न्यायपालिका ने Kesavananda Bharati versus state of Kerala एक केस हुआ, Kesavananda Bharati versus state of Kerala, इस केस के अंदर सन 1973 में सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया और सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि संविधान का एक बुनियादी ढांचा होता है, इसमें बेसिक स्ट्रक्चर को डिफाइन किया और सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि संविधान का एक बेसिक ढांचा होता है, बुनियादी ढांचा होता है और संसद का कोई ऐसा संशोधन जो कि बुनियादी ढांचे में छेड़छाड़ है, बुनियादी ढांचे के खिलाफ जाती है, बेसिक स्ट्रक्चर के खिलाफ जाता है, ऐसा कोई संशोधन, तो वो संशोधन मान्य नहीं होगा, वो संशोधन गैर संवैधानिक होगा। इसके बाद Kesavananda Bharati versus state of Kerala का जो 1973 का जजमेंट आया, इस केस के तुरंत बाद 1973 में भारत के मुख्य न्यायाधीश का पद खाली हुआ था सन 1973 में। और देखें, भारत के जो मुख्य न्यायाधीश का पद भरा जाता है वो भरा कैसे जाता है, एक जर्नल परसेप्शन चला आ रहा है, एक जर्नल रूल चला आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में जितने भी मौजूदा जज होते हैं उन सभी मौजूदा जजों में, मौजूदा न्यायाधीशों में जो सबसे वरिष्ठतम, सबसे सीनियर जज होगा, उस सीनियर जज को भारत का मुख्य न्यायाधीश बना दिया जाएगा। ऐसी परंपरा भारतीय न्यायपालिका के अंदर चली आ रही थी, लेकिन सरकार ने इन सभी परंपराओं का विरोध करते हुए, इन सभी परंपराओं के खिलाफ जाते हुए न्यायमूर्ति ए एन रे को मुख्य न्यायाधीश के तौर पर नियुक्त किया। अब देखें, आ, मैंने यहाँ आप लोगों को एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई है कि परंपरा ये चली आ रही थी कि मुख्य न्यायाधीश का पद उस व्यक्ति को प्राप्त होगा जो कि सर्वोच्च न्यायालय में, सुप्रीम कोर्ट में सबसे सीनियर जज होगा, लेकिन ए एन रे जो मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किए गए थे, ए एन रे चौथे नंबर के सीनियर जज थे। सरकार ने इनसे पहले तीन और न्यायाधीश थे जिनकी अनदेखी करते हुए, तीन वरिष्ठ न्यायाधीशों की अनदेखी करते हुए न्यायमूर्ति जो ए एन रे थे उनको भारत का मुख्य न्यायाधीश बनाया। और ए एन रे का मुख्य न्यायाधीश के पद पर नियुक्त होना राजनीतिक रूप, रूप से विवाद का विषय बन गया था। विपक्षी जितनी भी पार्टियां थीं उन्होंने सरकार के इस स्टेप का, सरकार के इस कदम का पूर्ण रूप से विरोध किया। क्यों? क्योंकि सरकार ने जिन तीन न्यायाधीशों की अनदेखी करके ए एन रे को मुख्य न्यायाधीश के पद पर नियुक्त किया था, न्यायाधीश बनाया था, मुख्य न्यायाधीश बनाया था, वो सरकार के इस फैसले के बिल्कुल खिलाफ था, सरकार के इस तरीके के बिल्कुल खिलाफ थे कि सरकार को जो परंपरा चली आ रही थी उस परंपरा का तोड़ना नहीं चाहिए था, उस परंपरा के खिलाफ नहीं जाना चाहिए था। और इसके बाद देखें जो न्यायपालिका से संघर्ष की बात हम कर रहे हैं तो यहाँ एक न्यायपालिका से संघर्ष एक दूसरे रूप में भी निकलकर सामने आता है। जब 1971 में 1971 में लोकसभा चुनाव हुए तो इंदिरा गांधी के खिलाफ जो कैंडिडेट खड़े हुए थे वो थे राजनारायण। और राजनारायण ने इलाहाबाद हाईकोर्ट में, उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद हाईकोर्ट में एक केस दायर करा इलेक्शन के बाद। इन्होंने ये आरोप लगाया इंदिरा गांधी पर कि इंदिरा गांधी ने 1971 के लोकसभा चुनाव जीतने के लिए 1971 में इंदिरा गांधी गांधी ने अपना चुनाव जीतने के लिए सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग किया है, साथ ही साथ इन्होंने गलत तरीके से चुनाव जीता है। और इस पूरे केस के अंदर इलाहाबाद हाईकोर्ट के न्यायाधीश मोहनलाल, जगमोहन लाल थे, उन्होंने 12 जून 1975 को एक जजमेंट पास किया जिसमें इंदिरा गांधी का निर्वाचन जो था उसे अवैधानिक गैरकानूनी करार दिया। इन्होंने यह कहा, जज ने, इन्होंने न्यायाधीश ने यह बात कही कि राजनारायण के द्वारा जो आरोप इंदिरा गांधी के ऊपर लगाए गए हैं वो सही पाए जाते हैं और इंदिरा गांधी ने 1971 के चुनावों में जो चुनाव जीता है वो गलत तरीके से जीता है और इंदिरा गांधी के निर्वाचन को इन्होंने गैर कानूनी घोषित किया। लेकिन देखें, जैसी की परंपरा भारतीय न्यायपालिका के अंदर चली आ रही है, यदि उच्च न्यायालय कोई आदेश देता है तो सर्वोच्च न्यायालय में उस आदेश के खिलाफ अपील की जाती है। और हुआ भी ऐसा ही, जब इंदिरा गांधी के निर्वाचन को गैरकानूनी इलाहाबाद हाई कोर्ट ने, इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने गैरकानूनी घोषित कर दिया, तो इसके बाद इंदिरा गांधी ने अपील की सर्वोच्च न्यायालय में और सर्वोच्च न्यायालय ने 24 जून 1975 को हाईकोर्ट के इस फैसले पर एक आंशिक स्थगन आदेश सुनाया, एक टेम्परेरी आदेश सुना दिया कि भाई जब तक इस केस के अंदर जो सुप्रीम कोर्ट में इंदिरा गांधी का केस आया है, इसके चुनावों को लेकर, इनके चुनावों को लेकर, इस पर जब तक सुनवाई नहीं होती तब तक इंदिरा गांधी सांसद रह सकती हैं संसद में, लेकिन कार्यवाही जो होगी उसमें इनका पार्टिसिपेशन नहीं होगा, ये संसद की कार्यवाहियों में भाग नहीं ले पाएंगी। तो ऐसा आंशिक स्थगन आदेश सर्वोच्च न्यायालय ने 24 जून 1975 को सुनाया था। इसके बाद जब ये स्थगन आदेश सुना दिया गया सर्वोच्च न्यायालय ने, तो जयप्रकाश नारायण की अगुवाई में, जयप्रकाश नारायण नारायण जो कि बिहार के छात्र आंदोलनों को लीड कर रहे थे, उन्होंने विपक्षी दलों के साथ मिलकर, उस समय जो भी कांग्रेस के विपक्षी दल थे उन सभी विपक्षी दलों के साथ मिलकर 25 जून 1975 दिन में, यहाँ दिन की बात हो रही है, दिन में दिल्ली के रामलीला मैदान में एक विशाल प्रदर्शन करा, दिल्ली में एक विशाल प्रदर्शन करा और इस प्रदर्शन से, इस विशाल प्रदर्शन के द्वारा जो संकेत देना था वो जयप्रकाश नारायण ये संकेत देना चाहते थे कि इंदिरा गांधी अपने पद से इस्तीफा दें। इन्होंने नैतिकता के आधार पर इंदिरा गांधी से इस्तीफे की मांग की, इन्होंने इस्तीफे के लिए दबाव डाला। इनका मानना ये था कि देखें भाई, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इंदिरा गांधी का जो चुनाव था वो गैर कानूनी घोषित कर दिया है, तो ऐसे में नैतिक आधार पर इंदिरा गांधी की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने पद से इस्तीफा दें और दोबारा चुनाव लड़ें। ऐसा जयप्रकाश नारायण की अगुवाई में एक विशाल प्रदर्शन जो किया गया था उसके अंदर ये दबाव डालने का प्रयास किया गया था, जिसकी वजह से इंदिरा गांधी को ऐसा लगने लगा कि सारा माहौल, देश का ये जो सारा माहौल था, न्यायपालिका भी इंदिरा गांधी और उसकी सरकार के खिलाफ हो रही थी और जो आंदोलन चल रहे थे वो भी इंदिरा गांधी के खिलाफ हो रहे थे। तो इंदिरा गांधी को कहीं ना कहीं इस प्रकार की फीलिंग आने लगी, इस प्रकार की भावना उनके अंदर घर कर गई कि ये उनका व्यक्तिगत तौर पर विरोध किया जा रहा है, सरकार का विरोध ये नहीं है। ऐसे में जयप्रकाश नारायण ने इस विरोध के दौरान सेना और पुलिस और सरकारी जो कर्मचारी थे, जो परेशान थे इंदिरा गांधी की सरकार से, उनसे ये आह्वान किया कि वे सरकार के किसी भी अनैतिक या जो गैरकानूनी आदेश हैं उन आदेशों का पालन ना करें, क्योंकि उन्हें यह अंदाज़ा था कि इंदिरा गांधी हमारे एक प्रदर्शन को, हमारे इस विशाल प्रदर्शन को कहीं ना कहीं दबाने का प्रयास ज़रूर करेंगी और कहीं ना कहीं हमें पीछे हटने के लिए कहेंगी। और जब इंदिरा गांधी को ऐसा लगने लगा कि ये सारा माहौल, पूरे देश का माहौल सरकार के खिलाफ नहीं बल्कि व्यक्तिगत तौर पर इंदिरा गांधी के खिलाफ हो गया है, तो ऐसी स्थिति में 25 जून 1975 को इंदिरा गांधी की सरकार ने, इंदिरा गांधी ने आंतरिक गड़बड़ी की आशंका के चलते अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग करते हुए भारत में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी। यदि मेरे द्वारा वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। 12 जून 1975 के दिन जब इलाहाबाद हाई कोर्ट के न्यायाधीश जगमोहन लाल सिन्हा ने राज नारायण वर्सेस इंदिरा गांधी के केस में अपना फैसला सुनाया और ये कहा कि इंदिरा गांधी ने 1971 के चुनाव को सही तरीके से नहीं जीता है, इसमें सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग किया है। और फाइनली इन्होंने निर्णय देते हुए यह कहा कि इंदिरा गांधी का जो निर्वाचन है वो गैर कानूनी है। और जब ये सारी चीज़ें हो गई, इलाहाबाद हाई कोर्ट का ये जजमेंट आ गया, इंदिरा गांधी ने अपील ज़रूर सुप्रीम कोर्ट में की थी, लेकिन इस दौरान, इस अपील के बाद इन पर राजनीतिक तौर से इस्तीफे का जो दबाव था वो धीरे-धीरे कर कर बढ़ता चला गया और जयप्रकाश नारायण की अगुवाई में विपक्षी दल जो थे वो सभी विपक्षी दल इकट्ठा होकर 25 जून 1975 को दिन में इन्होंने रामलीला मैदान में एक विशाल विशाल जो प्रदर्शन था वो विशाल प्रदर्शन किया और इंदिरा गांधी से इस्तीफे की मांग की। इन्होंने कहा कि नैतिकता के आधार पर इंदिरा गांधी को अब इस्तीफा दे देना चाहिए। और जब ये दिन में घटनाक्रम चला, फाइनली 25 जून 1975 के दिन, पच्चीस जून 1975 की रात में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने राष्ट्रपति फ़खरुद्दीन अली अहमद से आपातकाल लगाने की जो है सिफारिश की और ये सिफारिश भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत लगाने की की गई थी। और तीन सौ बावन अनुच्छेद के तहत जब आपातकाल लग जाता है तो होता क्या है, देखें, आपातकाल की घोषणा के साथ ही शक्तियों के बंटवारे का जो संघीय ढांचा है, अर्थात राज्य की शक्तियां, राज्य की सरकारों की शक्तियां खत्म हो जाती हैं और व्यवहारिक तौर पर वो ढांचा, संघीय ढांचा एकदम निष्क्रिय हो जाता है, खत्म हो जाता है और सारी की सारी शक्तियां यानी स्टेट गवर्नमेंट्स की पावर्स भी केंद्र सरकार के हाथ में चली जाती हैं। और इतना सब कुछ जब हुआ और 25 जून 1975 की रात में जब अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग करते हुए राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई, तो आपातकाल की घोषणा के बाद ही आधी रात को सभी बड़े-बड़े जो अखबार थे उन अखबारों के दफ्तरों की बिजली काट दी गई। ये बिजली काटने का कारण ये था कि अखबार के जो कार्य शैली है वो इस तरह की है कि वो सारी खबरें कहीं ना कहीं जनता तक पहुंचाने का कार्य करते हैं और सरकार जो ये गलत कार्य कर रही थी उस समय, कहीं जनता को इसकी खबर जल्दी से ना लगे और लोग ज़्यादा भड़क ना जाएं, इसलिए अखबारों के दफ्तरों की बिजली काट दी गई थी। और अखबारों के दफ्तर की बिजली काटने के बाद बड़े पैमाने पर जितने भी विपक्षी दल थे उन दलों के नेताओं को, कार्यकर्ताओं को सरकार ने गिरफ्तार करवाया और बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां हुईं और इन गिरफ्तारियों के परिणाम बहुत ही घातक आगे चलकर सरकार के लिए बने थे। और इतना सब कुछ होने के बाद 25 रात 25 जून 1975 की रात में मंत्रिमंडल को कोई भी खबर नहीं दी गई और 26 जून की सुबह 6 बजे एक विशेष बैठक करके मंत्रिमंडल को ये सारी बातें बताई गईं कि राष्ट्रीय आपातकाल भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत लगा दिया गया है और राष्ट्रपति फ़खरुद्दीन अली अहमद जी को भी उस समय सिग्नेचर करा दिए गए हैं। तो ये आपातकाल लगाने की जो घोषणा थी इंदिरा गांधी की सरकार ने उस समय की। आइए अब जानकारी ले लेते हैं कि आपातकाल की घोषणा के बाद आपातकाल के कौन-कौन से परिणाम हुए, कौन-कौन से परिणाम उस समय नजर आए।
देखें, सबसे पहली बात तो ये थी कि जैसे ही अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग करते हुए राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की, तो जितने भी विपक्षी नेता थे जो कि सरकार के खिलाफ कहीं ना कहीं प्रदर्शन कर रहे थे, कहीं ना कहीं आंदोलनों को लीड कर रहे थे, ऐसे सभी विपक्षी नेताओं को एक तरफ से जेल में डालना शुरू कर दिया सरकार ने। साथ ही साथ इसका एक परिणाम ये भी निकला कि जब विपक्षी नेताओं को जो जेल में डाला गया तो इससे सरकार का जो विरोधी आंदोलन था, सरकार विरोधी जो आंदोलन चल, चल रहा था, वो एक बार में एक मुश्त स्टॉप हो गया, एक बार में स्टॉप हो गया था। इसके बाद देखें, हड़तालें भी चल रही थीं। केंद्र सरकार के कर्मचारी, रेलवे के कर्मचारी उस समय प्रदर्शन करते थे, हड़तालें कर रहे थे। उन हड़तालों पर भी आपातकाल लगने के बाद, राष्ट्रीय आपातकाल लगने के बाद एकदम से रोक लग गई। यानी कहने का तात्पर्य यह है कि आपातकाल जैसे ही लगाया गया, विपक्षी नेताओं को जैसे ही जेल में डाला गया, सरकार के विरोध में जितने आंदोलन चल रहे थे वो सारे आंदोलन रुक गए एक साथ। हड़तालें जो चल रही थीं वो हड़तालें रुक गईं। क्यों? क्योंकि इससे लोगों के मन में एक डर का माहौल बन गया था कि कहीं सरकार किसी भी ऐसे व्यक्ति को जेल में डाल ले रही है, जेल में कर दे रही है, जेल में भेज दिया जा रहा है सरकार के द्वारा ऐसे लोगों को जो सरकार विरोधी किसी भी प्रकार की गतिविधि में लिप्त हैं। और देखें, आपातकाल का एक बहुत बड़ा जो परिणाम सामने आया वो था प्रेस सेंसरशिप का। प्रेस सेंसरशिप क्या होती है? आपातकाल की घोषणा के साथ ही सरकार ने प्रेस सेंसरशिप लागू कर दी। और प्रेस सेंसरशिप में एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जितने भी अखबार किसी भी प्रकार की कोई भी खबर अपने अखबारों में छापेंगे, उन अखबारों में उस खबर को छापने से पहले सरकार से एक परमिशन लेनी होती थी। तो सरकार यदि वो परमिशन देती है अखबार को छा-, खबर छापने के लिए, तो वो खबर अखबार में छपती है, अन्यथा उस स्पेस को जहां वो अखबार में खबर छपनी थी उसे खाली छोड़ दिया जाता था। तो प्रेस सेंसरशिप लागू किस लिए की गई थी? देखिए, प्रेस सेंसरशिप लागू इसलिए की गई थी क्योंकि यदि कोई भी अखबार, कोई भी न्यूज़पेपर सरकार विरोधी किसी भी प्रकार की कोई न्यूज़ लिखने की कोशिश करता है या किसी न्यूज़ में ऐसा कोई लेख लिखने के प्रयास करता है या ऐसी कोई लाइनें या ऐसे कुछ शब्दों का इस्तेमाल करता है जो सरकार विरोधी हों, तो ऐसी स्थिति में सरकार उसे छापने से रोक सकती थी। तो आपातकाल लगने के बाद एक बहुत बड़ा परिणाम जो सामने आया वो था प्रेस सेंसरशिप का। इसके बाद देखें, इसी समय आपातकाल के दौरान कई गिरफ्तारियां हुई थीं, बंदी प्रत्यक्षीकरण की याचिकाएं उन गिरफ्तारियों के खिलाफ हाई कोर्ट्स में दायर की गई थीं। तो कई हाई कोर्ट्स ने, कई उच्च न्यायालयों ने यह फैसला किया था कि आपातकाल की घोषणाओं के बावजूद अदालत के व्यक्ति के द्वारा, अदालत में यदि कोई व्यक्ति बंदी प्रत्यक्षीकरण की याचिका दायर करता है तो उसको विचार करने के लिए स्वीकार कर सकती है। उसने अपनी गिरफ्तारी को जो चुनौती बंदी प्रत्यक्षीकरण की याचिका के माध्यम से दी है, उस याचिका पर हाई कोर्ट विचार कर सकता है। तो आपातकाल का ये एक बहुत बड़ा परिणाम था कि सरकार ने जो लगभग देखें शाह कमीशन की अभी हम जिक्र करेंगे, शाह कमीशन का एक ऐसा अनुमान था कि लगभग एक लाख ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोग उस समय 1975 के आपातकाल के दौरान गिरफ्तार किए गए थे। और गिरफ्तार जब कोई व्यक्ति किया जाता है तो उसके द्वारा या उसके परिवार के द्वारा या किसी उसके हितैषी के द्वारा हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में बंदी प्रत्यक्षीकरण की याचिका दायर की जा सकती है और उसको अदालत अदालत के सामने पेश किया जा सकता है। उस उसे गिरफ्तार करने के जो कारण हैं वो स्पष्ट करने होते हैं। लेकिन इसी समय हाई कोर्टों ने यह फैसला भी सुनाया कि आपातकाल की घोषणा हो गई है, कोई बात नहीं, लेकिन यदि कोई व्यक्ति बंदी प्रत्यक्षीकरण की याचिका लेकर आता है कोर्ट के सामने जिसमें उसने अपनी गिरफ्तारी को ही चुनौती दे दी है, उसने कहा है कि मुझे गलत तरीके से गिरफ्तार किया गया है, तो ऐसा पॉसिबल है, ऐसा कर सकते हैं वो। और 1976 में जब अप्रैल आया तो वहाँ सर्वोच्च न्यायालय की एक संवैधानिक जो पीठ थी, कॉन्स्टिट्यूशनल जो बेंच थी, उसने उच्च न्यायालय के फैसले को ही पलट दिया। उसने कहा कि यदि सरकार की तरफ से जो दलील दी गई उसमें आ, उन उसमें सरकार ने ये कहा कि यदि आपातकाल के दौरान, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान जबकि अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग किया गया हो और किसी व्यक्ति को निवारक नज़रबंदी अधिनियम के तौर पर उस अधिनियम का प्रयोग करते हुए गिरफ्तार किया गया है, तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को गिरफ्तारी का कारण बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। ऐसा सर्वोच्च न्यायालय ने अपने फैसले में अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर में किया। इस पूरे माहौल में लोगों के बीच में बहुत ही असंतोष था, क्योंकि हर तरफ ऐसे कार्य हो रहे थे जिसमें सरकार अपनी मनमानी कर रही थी और सरकार को जो चीज़ लग रही थी वो वैसा कर रही थी। इसमें देखें, जब सरकार की तरफ से इतने नकारात्मक रवैये को लोगों ने देखा तो ऐसी स्थिति में जो बौद्धिक वर्ग था भारत का, उसने सरकार की आलोचना भी करी और आलोचना करने के साथ अपने एक्शंस भी दिखाए। यहाँ पहला एक्शन, एक एक्शन जो नज़र आया वो था कि पद्म विभूषण से सम्मानित करने का जो प्रोग्राम था उसमें पद्मश्री से सम्मानित एक लेखक थे फणीश्वर नाथ रेणु। इन्होंने लोकतंत्र के दमन के विरोध में अपनी ये जो पदवी थी पद्मश्री की, ये लौटा दी थी और लोगों ने अपने अवार्ड्स को वापस करना सरकार को शुरू कर दिया था ताकि वो ये समझ सके कि ये सरकार को यदि अवार्ड लौटाया जा रहा है तो उसकी आलोचना करने के तौर पर ही लौटाया जा रहा है। इसके अलावा देखें, आपातकाल के दौरान 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया। देखें, बयालीसवां संविधान संशोधन बहुत सारे कंपटीशन के एग्ज़ाम में इससे बहुत सारे सवाल आते हैं, लेकिन आपातकाल से संबंधित हम सिर्फ यहाँ चर्चा करेंगे। आपातकाल से संबंधित ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ आपातकाल के दौरान, इसे हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जानते हैं। और आपातकाल के दौरान किए गए इस संविधान संशोधन में सरकार ने यह व्यवस्था कर ली थी कि यदि प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संदर्भ में किसी भी प्रकार का कोई विवाद आता है तो ऐसी स्थिति में उसे न्यायालय में जाकर चुनौती नहीं दी जा सकती। देखें ये क्यों किया, क्योंकि जो राजनारायण थे, एक समाजवादी नेता थे, जैसा कि मैंने पीछे आप लोगों से जिक्र किया है कि राजनारायण ने 1971 के लोकसभा चुनाव में इंदिरा गांधी ने जिस तरीके से चुनाव जीता उस तरीके को चैलेंज किया था और फाइनली 12 जून 1975 को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ये जजमेंट सुनाया कि इंदिरा गांधी ने सही में गलत तरीके से अपना चुनाव जीता था। तो अब इंदिरा गांधी को ऐसा लग रहा था कि अब ऐसी व्यवस्था संसद के द्वारा कानून बनाकर संविधान संशोधन करके ऐसा कर देना चाहिए कि प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति का कोई निर्वाचन होता है तो उसको अदालत में जाकर चैलेंज नहीं किया जा सकता। साथ ही साथ इंदिरा गांधी ने अपने फायदे का एक बहुत अच्छा काम किया उस समय। उन्होंने क्या किया कि विधायिका का जो कार्यकाल था, संसद का जो कार्यकाल है, वो लोकसभा का कार्यकाल पाँच साल से बढ़ाकर छः साल कर दिया। ऐसा उन्होंने अपने फायदे के लिए किया। क्यों? क्योंकि वो लोकसभा की नेता थी और उनका टर्म पाँच साल में ख़त्म होने वाला था और पाँच साल में ख़त्म ना हो इसलिए उन्होंने बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 का यूज़ करते हुए एक ऐसी व्यवस्था कर दी जिसमें विधायिका का कार्यकाल पाँच साल से बढ़ाकर उन्होंने इसे छः साल कर दिया। तो ये आपातकाल के परिणाम थे जो कि बहुत ही घातक सिद्ध हुए लोकतंत्र के लिए। कहीं ना कहीं इसके परिणाम बहुत ही घातक थे। क्या आपातकाल लगाना ज़रूरी था? इस मुद्दे को लेकर, इस बात को लेकर दो अलग-अलग पक्ष, यानी एक सरकार का पक्ष था, दूसरा आलोचकों का पक्ष था। और इस मुद्दे पर बहुत गर्मजोशी के साथ बहस चलती रही आपातकाल के बाद, जब 1977 में जनता पार्टी की सरकार बनी थी। और 1977 में जनता पार्टी की सरकार ने अपने बनने के बाद एक शाह आयोग का निर्माण किया था मई 1977 में, जब जनता पार्टी की सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश श्री जेसी शाह की अध्यक्षता में शाह आयोग को गठित किया था। इस आयोग का, शाह आयोग का काम क्या था? शाह आयोग का गठन इसलिए किया गया था ताकि 25 जून 1975 के दिन जो राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था, उस आपातकाल के दौरान जो कार्यवाही की गई तथा सत्ता का जो दुरुपयोग किया गया, उसके विभिन्न पहलुओं की जांच करने के उद्देश्य से शाह आयोग का निर्माण किया गया था। अब शाह आयोग ने अपनी छानबीन शुरू की, शाह आयोग ने अपने सारे कार्य करना शुरू किए, क्योंकि आयोग जिस उद्देश्य को लेकर निर्मित हुआ था, आयोग ने वो सारे काम करना शुरू किए और इस दौरान उसने कुछ गवाह भी देखे, कुछ लोगों से जांच पड़ताल भी की। इसमें सरकार का पक्ष भी शाह आयोग ने जांचा था। और देखें आ, क्या आपातकाल जरूरी था, इस मुद्दे को लेकर सरकार का एक अपना ही पक्ष था। तो पहले हम जान लेते हैं कि सरकार का क्या पक्ष है, उसके बाद हम जानेंगे कि आपातकाल जरूरी था या नहीं, इस पर आलोचकों का क्या मानना है। देखें, सबसे पहले सरकार ये मान रही थी कि 1975 में जो आपातकाल लगाया गया, राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग करके, वो आंतरिक गड़बड़ी की आशंका के चलते लगाया गया था। और इस दौरान सरकार का यह मानना था कि जो सरकार विरोधी आंदोलन चल रहे हैं वो गलत तरीके से चल रहे थे, और सरकार का पक्ष यह था, सरकार का मानना यह था कि किसी भी लोकतांत्रिक देश में जो चुनी हुई सरकार है उसे अपनी नीतियों के अनुसार शासन चलाने देना चाहिए। लेकिन उस समय 1975 में जब ये आपा, राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया, उससे पहले कहीं भी विपक्षी दल सरकार के साथ नहीं थे, हर जगह सरकार के खिलाफ खड़े हुए थे, सरकार का विरोध कर रहे थे, तरह-तरह से हड़तालें हो रही थीं देश में। तो इन सभी आशंकाओं के चलते सरकार ने 1975 में आपातकाल की घोषणा की थी। और सरकार का यही पक्ष था कि लोकतंत्र में निर्वाचित जो सरकार है वो अपनी नीतियां जिस तरह से लागू करना चाहती है उसे लागू करने देना चाहिए, इसमें विरोधी दलों को अड़ंगा नहीं अड़ाना चाहिए। साथ ही साथ देखें, शाह आयोग जब निर्मित किया गया 1977 की सरकार के बाद, तो इसने इंदिरा गांधी जो कि बतौर प्रधानमंत्री थीं राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान, इससे भी कुछ सवाल जवाब किए। हालांकि इंदिरा गांधी ने आयोग के सामने पेश भी हुई, लेकिन इनके सवालों का जवाब देना मुनासिब नहीं समझा था उस समय। और इन्होंने शाह आयोग के सामने एक चिट्ठी लिखी इंदिरा गांधी ने, उसमें अपना पक्ष बताया कि आपातकाल क्यों लगाना ज़रूरी था। इंदिरा गांधी ने अपने चिट्ठी में शाह आयोग को लिखा कि विनाशकारी ताकतें सरकार के प्रगतिशील कार्यक्रम कार्यक्रम जो चल रहे हैं उनमें अड़ंगा डाल रही हैं और साथ ही साथ मुझे प्रधानमंत्री को गैरकानूनी और गैर संवैधानिक साधनों का प्रयोग करते हुए सत्ता से बाहर करना चाहती हैं। तो ये सारी बातें इंदिरा गांधी ने अपने सरकार के पक्ष में रखी थी। इंदिरा गांधी ने ऐसा माना कि राष्ट्रीय आपातकाल जो 1975 में लगाया गया वो मनमर्जी से नहीं लगाया गया था, कहीं ना कहीं उसमें विपक्षी दलों ने जो सरकार विरोधी रवैया अपना रखा था उस रवैये के खिलाफ ऐसा लग रहा था सरकार को, ऐसा प्रधानमंत्री को लग रहा था कि गैरकानूनी और गैर संवैधानिक साधनों का प्रयोग करते हुए कहीं प्रधानमंत्री और सरकार को सत्ता से बाहर ना कर दिया जाए, इसलिए अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग करते हुए राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की थी। तो ये राष्ट्रीय आपातकाल लगाने पर सरकार का पक्ष था। इसके बाद आलोचकों का भी अपना पक्ष है। आलोचक भी कुछ बातें बोलते हैं कि आपातकाल लगाना ज़रूरी था या नहीं। तो आइए अब हम जान लेते हैं कि क्या राष्ट्रीय आपातकाल लगाना ज़रूरी था, इस पर आलोचक क्या कहते हैं। देखें, आलोचक ये मानते हैं कि लोकतंत्र में लोगों को सार्वजनिक तौर पर सरकार का विरोध करने का पूरा पूरा हक होना चाहिए। यानी सरकार ऐसा नहीं है कि चुनकर आ गई है लोकतंत्र में तो इसका मतलब यह है कि वो अपनी सही या गलत किसी भी प्रकार की नीति को लागू कर लेगी। यदि लोकतंत्र में सरकार कुछ गलत करती है तो ऐसे में लोगों के पास ये अधिकार होना चाहिए कि वो सार्वजनिक तौर पर सरकार का विरोध करें और उनकी नीतियों का विरोध करें। तो इसलिए उन्नीस सौ पचहत्तर के आपातकाल से पहले जो विपक्षी दल सरकार का विरोध कर रहे थे, उन्होंने ये माना कि ये विरोध एकदम जायज़ था, क्योंकि लोकतंत्र में ये अधिकार लोगों के पास उपलब्ध होता है कि वो सरकार का विरोध करें, उनकी गलत नीतियों का विरोध करें। साथ ही साथ आलोचक ये मान रहे थे कि गुजरात और बिहार में जो स्टूडेंट्स के आंदोलन चल रहे थे वो आंदोलन ज़्यादातर समय पर अहिंसक रहे, शांतिपूर्ण रहे, कहीं भी हिंसा या ऐसी चीज़ें नज़र नहीं आई जहां शांति भंग हुई हो। तो ऐसे में आलोचकों का मानना था कि जब आलोचकों ने ये माना कि भाई गुजरात और बिहार के आंदोलन जो चल रहे थे वो अहिंसक थे, शांतिपूर्ण थे, तो ऐसी स्थिति में सरकार को आपातकाल क्यों लगाना पड़ा? आपातकाल लगाना उस समय ज़रूरी नहीं था। साथ ही साथ आलोचकों ने ये माना कि यदि आपको ऐसा लग रहा था कि आंदोलन ये हिंसक हो रहे हैं और हिंसक होते चले जा रहे हैं, तो ऐसी व्यवस्था में, ऐसी अवस्था में सरकार को कानून व्यवस्था कायम करनी चाहिए थी। सरकार को ये चाहिए था कि कानून व्यवस्था बनाए रखे और उसे कंट्रोल में रखे यदि आंदोलन हिंसक हो रहे थे, लेकिन सरकार ने ऐसा नहीं किया। सीधे-सीधे अनुच्छेद तीन सौ का प्रयोग करते हुए राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी, जिसमें आलोचकों का ये मानना था कि ये बहुत गलत तरीके से राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया। इसके अलावा आलोचकों का ये मानना था कि देश को बचाने के लिए संवैधानिक जो प्रावधान थे, संविधान में जो प्रावधान थे, उन प्रावधानों का इंदिरा गांधी ने अपनी निजी ताकत को, अपनी पर्सनल पावर को बचाने के लिए, अपनी सत्ता को बचाने के लिए उन संवैधानिक प्रावधानों का दुरुपयोग किया और इस दुरुपयोग में उन्होंने, आलोचकों ने ये माना कि अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत जो राष्ट्रीय आपातकाल लगाया वो इंदिरा गांधी ने अपने आप को पद पर बनाए रखने के लिए किया था। तो ये आलोचकों का पक्ष था। तो यहाँ आप बहुत आसानी से डिफ्रेंशिएट कर पाए होंगे कि 1975 का जो राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया, इस आपातकाल को लगाने में सरकार का अपना एक पक्ष था, आलोचकों का अपना एक पक्ष था। अब आप दोनों पक्षों को जान चुके हैं। यदि आपसे परीक्षा में पूछा जाए कि क्या राष्ट्रीय आपातकाल 1975 लगाना ज़रूरी था, तो आपको चाहिए क्या कि आपको किसी भी एक पक्ष की तरफ नहीं झुकना है। अपने आंसर में, अपने उत्तर में आप आलोच-, आलोचकों के पक्ष को भी लिखेंगे, साथ ही साथ सरकार का भी पक्ष लिखेंगे और आप अपने उत्तर को दोनों पक्षों से पूर्ण करेंगे तो आपको मार्क्स अधिक से अधिक मिल पाएंगे। आपातकाल के दौरान क्या-क्या घटनाएं घटित हुई थीं, अब हम उस पर चर्चा करेंगे। देखें, आपातकाल के दौरान 20 सूत्रीय कार्यक्रम घोषित किया गया था सन 1975 में। जैसा कि मैंने आप लोगों से पहले बात जिक्र की है कि 1971 के चुनाव में इंदिरा गांधी का चुनाव जीतने का जो मुख्य मकसद था वो क्या था। इन्होंने 1971 के चुनाव से पहले गरीबी हटाओ का एक नारा दिया था। अब गरीबी हटाओ के नारे के कारण देश की जो गरीब जनता थी उसने बहुत सुनहरे सपने देखे थे। उन्हें ऐसा लगने लगा था कि शायद इंदिरा गांधी की सरकार अब चुनाव जीतने के बाद हमारी गरीबी को दूर कर देगी। और उसी दौरान 1975 में जब ये राष्ट्रीय आपातकाल लगाया, तब क्योंकि उससे पहले तो सरकार कई पक्षों पर बहुत बुरी तरह से विफल होती चली आ रही थी, लेकिन चूंकि उसने पहले से ये घोषणा की हुई थी तो इसलिए गरीबों के कल्याण के लिए, पिछड़े लोगों के कल्याण के लिए एक 20 सूत्रीय कार्यक्रम घोषित किया आपातकाल के दौरान सन 1975 में। और इस 20 सूत्रीय कार्यक्रम में गरीबों के कल्याण के लिए, कुछ पिछड़े लोगों के कल्याण के लिए कुछ योजनाएं लागू करने के प्रयास किए। इसमें जैसे भूमि सुधार, भूमि का पुनः वितरण करना और साथ ही साथ जो खेतीहर मजदूर थे उनके पारिश्रमिक पर दोबारा से विचार करने की बात इसमें थी। इसके अलावा जो प्रबंधन में कामगारों की जो भागीदारी थी उसे बढ़ाने का प्रयास किया जाए, साथ ही साथ बंधुआ मजदूरी को ख़त्म कर दिया जाए। ये सारे वो मुद्दे थे जो 20 सूत्रीय कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल थे और सरकार इन 20 सूत्रीय कार्यक्रमों को उस समय लागू करने का प्रयास कर रही थी। तो लागू करने का प्रयास उस समय ज़रूर कर रही थी, लेकिन एक बहुत बड़ी समस्या उस समय ये आ रही थी कि आपातकाल जब लगा दिया गया, आपातकाल जब घोषित कर दिया गया, तो उससे पहले विपक्षी दलों ने कहीं ना कहीं सरकार का विरोध जारी रखा था। और सरकार ने भी ये माना कि जो विकास संबंधी कार्य सरकार करना चाहती है उसमें विपक्षी दल, विरोधी दल कहीं ना कहीं अड़ंगा अड़ा रहे हैं। तो आपातकाल के दौरान बीस सूत्रीय कार्यक्रम को सरकार ने लागू करने के पूरे पूरे प्रयास किए। कोशिश ये की कि बीस सूत्रीय कार्यक्रम को किसी भी प्रकार से, किसी भी तरीके से लागू कर दिया जाए। इस दौरान एक अन्य घटना ये हुई कि जब सरकार विरोधी आंदोलन चल रहे थे, सरकार के विरोध में हड़तालें हो रही थीं, सरकार के विरोध में रैलियां चल रही थीं, तो सरकार ने आपातकाल की घोषणा करने के बाद लगभग 676 बड़े लीडर्स, जिसमें जयप्रकाश नारायण जैसे लोग भी शामिल थे, ऐसे बड़े-बड़े लीडर्स को गिरफ्तार किया और आपातकाल के दौरान 676 नेताओं की गिरफ्तारी हुई थी। और सिर्फ ये गिरफ्तारियों का जो सिलसिला था, सिर्फ 676 बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर कर ही नहीं थमा था, नहीं रुका था। इसके अलावा शाह आयोग ने ये माना, अपनी जब जांच की थी शाह आयोग ने, तो शाह आयोग ने यह माना था कि निवारक नज़रबंदी जो कानून है उसके तहत आपातकाल के दौरान लगभग एक लाख ग्यारह लोगों को गिरफ्तार किया गया था और ये सब वो लोग थे जो कि सरकार ने अपने आपातकाल के दौरान लोगों को गिरफ्तार किया था। तो इस तरह से ये देखा जा रहा है कि आपातकाल में 1975 के बाद बहुत लार्ज स्केल पर, बहुत बड़े स्तर पर नेताओं की, साथ ही साथ छोटे-मोटे जो सरकार विरोधी लोग थे उनकी भी गिरफ्तारियां की गई थीं। और साथ ही साथ सरकार का तो ये भी मानना था कि यदि निवारक नज़रबंदी कानून के तहत लोगों को गिरफ्तार किया जाता है तो वो अदालत में जाकर बंदी प्रत्यक्षीकरण की याचिका दायर नहीं कर सकते हैं। हालांकि उसके बाद कई हाई कोर्ट्स ने भी ये डिसीज़न दिया कि नहीं, बंदी प्रत्यक्षीकरण की याचिका पर सुनवाई कोर्ट कर सकता है, न्यायालय कर सकता है, यदि उसने अपनी गिरफ्तारी को ही चुनौती दी है, चाहे आपातकाल क्यों ना लगा हो। इसके बाद देखें, आपातकाल के दौरान सबसे बड़ी जो घटना घटी वो थी प्रेस पर पाबंदी। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी जिक्र करके बताया हुआ है कि आपातकाल की घोषणा 25 जून 1975 की रात में की गई थी और सारे बड़े-बड़े अखबारों की लाइट उस समय काट दी गई और इसलिए काटी गई ताकि आपातकाल की खबर जल्दी से अखबार के माध्यम से लोगों तक ना पहुंच पाए। और प्रेस पर पाबंदी लगाने के साथ-साथ प्रेस पर सेंसरशिप जो थी वो लागू कर दी गई, जिसमें सरकार विरोधी यदि किसी भी प्रकार का कोई समाचार, कोई न्यूज़ अखबार में छापने की, न्यूज़पेपर में छापने की कोशिश की जाती है तो सरकार उस पर पूरी तरह से कंट्रोल रखते हुए या तो उसे बदल सकती है खबर को या उसे पूरी की पूरी खबर को ही छापने से रोक सकती है। तो आपातकाल के दौरान ये एक बहुत बड़ी घटना थी जो कि घटित हुई, प्रेस सेंसरशिप का लागू होना। इसके अलावा देखें आ, कुछ ऐसे भी लोग रहे उन्नीस सौ पचहत्तर के आपातकाल के दौरान जो किसी भी आधिकारिक पद पर नहीं थे, लेकिन सरकारी ताकतों का इन लोगों ने बहुत गलत तरीके से, बहुत पूरी तरह से इस्तेमाल किया। इसमें एक नाम बहुत जो प्रमुख आता है वो इंदिरा गांधी के पुत्र संजय गांधी का आता है। संजय गांधी पर ये आरोप लगाया था उस समय कि उन्होंने सरकारी कामकाज में पूरी तरह से दखल अंदाजी की, उन्होंने सरकारी कामकाज को अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ कर चलाने का प्रयास किया था। साथ ही साथ सरकार इंदिरा इंदिरा गांधी के जो पुत्र थे संजय गांधी, उन पर यह आरोप था कि दिल्ली में जो झुग्गी बस्तियां थीं उन झुग्गी बस्तियों को हटाने के लिए और जबरन नसबंदी कराने की जो मुहिम चलाई उसमें संजय गांधी ने अपनी तरफ से पूरी तरह से प्रयास किए थे, जबकि ये सारे कार्य किसी आ, सरकारी अधिकारी के द्वारा किए जाने चाहिए थे, लेकिन किसी भी सरकारी अधिकारी के द्वारा ये कार्य, ये निर्णय नहीं लिए गए थे। और संजय गांधी जो कि किसी भी आधिकारिक पद पर नहीं थे, उन्होंने इन सारे कार्यक्रमों को लागू कराने का प्रयास किया, जबरन सरकारी कामकाज में दखलंदाजी की थी। तो आपातकाल के दौरान ये सारी घटनाएं घट रही थीं, लेकिन इनसे भी ज़्यादा एक बड़ी घटना जो आपातकाल के दौरान घटी वो थी बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। देखें, आपातकाल के दौरान ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 हुआ, ये इतना बड़ा संविधान संशोधन था जिसकी वजह से बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन की संज्ञा दी जाती है। मैंने आप लोगों से पहले भी जिक्र की है कि किस तरीके से सरकार ने अपने फेवर में सारी चीज़ें बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से तैयार की, जैसे कि सरकार ने संसद में ये संविधान संशोधन करने के बाद ये प्रावधान कर दिया कि प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के पद का जो निर्वाचन होता है उस निर्वाचन को अदालत में चुनौती नहीं दी जा सकती। साथ ही साथ मैंने आप लोगों को ये भी बताया है कि बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा विधायिका का जो कार्यकाल था उसे पाँच वर्ष से बढ़ाकर छः वर्ष कर दिया गया। तो ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन था, मूल रूप से यदि हम इसे माने तो सरकार ने आपातकाल को सही तरीके से इस्तेमाल करने के लिए संविधान में ही चेंजेस कर दिए। जिस तरीके से 1975 के आपातकाल से पहले सरकार विरोधी आंदोलन चल रहे थे, तो सरकार को ये बात धीरे-धीरे कर कर समझ आ गई थी कि ऐसे कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनको संविधान में संशोधित किया जाए ताकि सरकार का पक्ष बहुत मजबूत हो जाए, सरकार का जो पक्ष है, विधायिका का जो पक्ष है वो बहुत मजबूत हो जाए। तो ये सारी वो घटनाएं थीं जो आपातकाल 1975 के दौरान घटित हुईं।
आइए अब हम चर्चा कर लेते हैं कि राष्ट्रीय आपातकाल के भारतीय राजनीति को क्या-क्या सबक मिले। देखें, सबसे पहला सबक ये था कि आपातकाल लगने के बाद, आपातकाल 1975 लगने के बाद भारतीय लोकतंत्र में जो ताकत थी और जो कमजोरियाँ थीं वो सभी की सभी सामने आईं। देखिए, सबसे बड़ी ताकत भारतीय लोकतंत्र की क्या थी उस समय? भारतीय लोकतंत्र एक ऐसा मजबूत लोकतंत्र था जिसमें सरकार का विरोध होना चाहिए था, विपक्षी दलों का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है लोकतंत्र में। ये बात लोग अब समझ चुके हैं। साथ ही साथ कमज़ोरियों में अनुच्छेद तीन सौ बावन का जिस तरीके से गलत तरीके से इस्तेमाल किया गया, आंतरिक गड़बड़ी शब्द का इस्तेमाल करते हुए, उस आंतरिक गड़बड़ी शब्द को ही जनता पार्टी की सरकार ने चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा हटा दिया था। तो ये आपातकाल के दौरान की कमियाँ, खामियाँ थीं जो हमारे सामने आई। साथ ही साथ हमें ये पता चल गया कि हमारे लोकतंत्र में ऐसी क्या चीज़ें हैं जो लोगों को फ़ायदेमंद हैं, लोग उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये आपातकाल का पहला सबक था। इसके बाद देखें, चवालीसवां संविधान संशोधन 1978 किया गया और इस चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के माध्यम से बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में जो प्रावधान किए गए थे, जो जो चीज़ें 1976 के बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से की गई थी, उन सभी चीज़ों को यहाँ बदलने का प्रयास किया और चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 का इस्तेमाल करते हुए अनुच्छेद तीन सौ बावन में, जिसमें राष्ट्रीय आपातकाल का वर्णन है, वहाँ आंतरिक गड़बड़ी शब्द को हटा दिया गया। और अब आज की अगर हम बात करें, करंट की हम बात करें, तो आज की स्थिति में राष्ट्रीय आपातकाल यदि आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर लगाना हो तो यह संभव नहीं है। अब इस आंतरिक गड़बड़ी शब्द के स्थान पर 1978 के संविधान संशोधन के बाद सशस्त्र विद्रोह शब्द का इस्तेमाल किया गया, यानी अब सशस्त्र विद्रोह होने के चांसेस यदि हैं तभी सरकार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकती है, अन्यथा वो राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा नहीं कर सकती। साथ ही साथ अब ये प्रावधान है कि ज़रूरी नहीं है कि राष्ट्रीय आपातकाल पूरे राष्ट्र में ही लगाया जाएगा, पूरे देश में लगाया जाएगा, वो सिर्फ पर्टिकुलर उस हिस्से में ही लग सकता है। अब उस हिस्से में भी लग सकता है जिस हिस्से की शांति और सुरक्षा को खतरा है सशस्त्र विद्रोह के माध्यम से। इसके बाद देखें, आपातकाल की जो समाप्ति हुई, 1975 का जो आपातकाल 18 महीने लगा, उसके बाद अदालतों ने, न्यायपालिका ने व्यक्ति के नागरिक अधिकारों की रक्षा करने में बहुत सक्रिय रूप से भूमिका निभाई, क्योंकि आपातकाल के दौरान न्यायपालिका ने ये देखा कि कहीं ना कहीं जो नागरिक हैं, जो व्यक्ति हैं, देश के लोग हैं, उनके सिविल राइट्स की रक्षा नहीं हो पाई थी, उनके मौलिक अधिकारों का बहुत लार्ज स्केल पर हनन हुआ था। तो आपातकाल की समाप्ति के बाद अब न्यायालय ने, न्यायपालिका ने क्या किया है, व्यक्तियों के जो नागरिक अधिकार हैं उनकी रक्षा करने में, मौलिक अधिकारों की रक्षा करने में बहुत ही सक्रिय भूमिका निभाई है। तो ये आपातकाल से हमें कुछ सबक मिले हैं, जिन सबकों पर हमने काम किया है और अब हमें पता चल गया है कि किस तरीके से भारतीय लोकतंत्र को और ज़्यादा मजबूत किया जा सकता है। इसके अलावा देखें, अब हम चर्चा करते हैं कि आपातकाल के बाद किस तरह की राजनीति ने भारतीय राजनीति में आश्रय लिया। देखें, आपातकाल के बाद लोकसभा के चुनाव 1977 घोषित किए गए। जब आपातकाल 18 महीने का जो आपातकाल था, राष्ट्रीय आपातकाल, उसके समाप्ति के बाद जनवरी 1977 में सरकार ने चुनाव कराने का फैसला लिया और सरकार ने यह माना कि शायद अब वो वक्त आ गया है जिसमें सरकार को नए सिरे से सरकार के चुनाव कराने चाहिए, विधायिका के लिए चुनाव कराए जाने चाहिए। इस 1977 के चुनाव से ठीक पहले देखें, अब यहाँ आप समझिए कि 1975 में सरकार ने बहुत गड़बड़, 1975 के आपातकाल के बाद 18 महीने तक सरकार ने, इंदिरा गांधी की सरकार ने कहीं ना कहीं सत्ता का बहुत बुरी तरह से दुरुपयोग किया, नागरिकों के मौलिक अधिकारों का हनन किया, लार्ज स्केल पर गिरफ्तारियां की गईं। इसके अलावा उनके जो पुत्र थे संजय गांधी, उन्होंने भी 20 सूत्रीय कार्यक्रम के अलावा बहुत सारे ऐसी चीज़ें थीं जो उन्होंने आधिकारिक पद पर ना रहते हुए भी जबरन सरकारी कामकाज में दखलंदाजी दी, जिसकी वजह से लोगों में बहुत रोष का माहौल था। अब जब लोगों में सरकार के खिलाफ रोष का माहौल है तो आप बहुत आसानी से ये समझ पाएंगे कि 1977 के लोकसभा चुनावों में जनता ने सीधे-सीधे सरकार के खिलाफ वोट डाला और ये बात विपक्षी दलों को पहले से पता थी कि सरकार के खिलाफ कहीं ना कहीं जनता जाएगी, लेकिन सभी राजनीतिक दलों को, जो कांग्रेस के अलावा जितने विपक्षी दल थे, उन सबको ये पता था कि कहीं ना कहीं जनता कांग्रेस के खिलाफ है, लेकिन कुछ ऐसा उन्हें चाहिए था जिससे कांग्रेस के खिलाफ पड़ने वाले सारे वोट एक जगह ही पड़ें। इसलिए 1977 के जो लोकसभा चुनाव थे, उन चुनावों से ठीक पहले सारी विपक्षी पार्टियां एक दूसरे के नज़दीक आ गए और एकजुट होकर उन्होंने एक महागठबंधन बनाया, जिसमें सबसे बड़ी सबसे बड़ी जो राजनीतिक दल था वो जनता पार्टी थी और जनता पार्टी ने के नेतृत्व में उन्होंने एक महागठबंधन का निर्माण किया और एक नई पार्टी का जो निर्माण हुआ वो जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व को उस पार्टी ने स्वीकार किया था। इसके अलावा देखें, कांग्रेस के भी कुछ ऐसे लीडर्स थे उस समय 1975 के आपातकाल में जो कहीं ना कहीं ये मानते थे कि कांग्रेस ने ये सही नहीं किया है, राष्ट्रीय आपातकाल के वो सीधे-सीधे खिलाफ थे। तो उन्होंने कांग्रेस से कुछ अलग होकर, जैसे कांग्रेस के कुछ अन्य नेता थे, उन्होंने बाबू जगजीवन राम के नेतृत्व में भी एक नई पार्टी बनाई, कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी। और बाद में हालांकि ये पार्टी भी जनता पार्टी में ही शामिल हो गई और मत-, महागठबंधन में शामिल होकर इन सभी ने 1977 का चुनाव कांग्रेस के खिलाफ लड़ा। और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया है कि 1977 के चुनाव में, लोकसभा 1977 के चुनाव में जनता पूरी तरह से कांग्रेस के खिलाफ थी और कांग्रेस के खिलाफ सारे वोट महागठबंधन को एक जगह, सिंगल एक जगह पड़े, तो ऐसे में जाहिर सी बात थी कि कांग्रेस को कहीं ना कहीं पीछे तो बैकफुट पर आना ही था। और यहाँ नतीजे जैसे ही लोकसभा चुनाव 1977 के जारी हुए, उसमें कांग्रेस को एक सौ चौवन सीटें मिली, साथ ही साथ उसे जो वोट परसेंट था वो 35% से भी कम वोट हासिल हुआ। और ये पहली बार ऐसा हुआ कि लोकसभा चुनावों में कांग्रेस इतनी बुरी तरह से हारी थी। पहली बार कांग्रेस सत्ता से, लोकसभा चुनाव के सत्ता चुनावों से बाहर हुई थी, लोकसभा से बाहर हुई थी। यहाँ कांग्रेस को मात्र एक सौ चौवन सीटें मिली और वोट परसेंट 35% से भी कम मिला। साथ ही साथ अगर हम महागठबंधन की बात करें, जो जनता पार्टी के नेतृत्व में था, जनता पार्टी चूंकि सबसे बड़ी पार्टी थी इसलिए जनता सरकार के नाम से उसे हम जानते हैं। इस जनता पार्टी के पूरे गठबंधन को अगर हम बात करते हैं तो 542 सीटें प्राप्त मिली। 542 सीटों में, सॉरी, 542 सीटों में से 330 सीटें प्राप्त हुई थीं जनता पार्टी की गठबंधन को। और जनता पार्टी के देखें, इस गठबंधन की यदि हम बात करें, इसमें सबसे बड़ी पार्टी जनता पार्टी थी महागठबंधन में, जिसको अकेले ही दो सौ पचानवे सीटें, 295 सीट्स प्राप्त हुई थी। और जो ये पूरा आपातकाल था, राष्ट्रीय आपातकाल, इस पूरे राष्ट्रीय आपातकाल को अगर हम देखते हैं तो हम ये पाते हैं कि ये सारी चीज़ें जो घटित हुई राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान, जितना भी सरकार ने अपने सत्ता का दुरुपयोग किया या जो घटित हुई चीज़ें आपातकाल के दौरान, इनका प्रभाव ज़्यादातर उत्तर भारत के राज्यों में रहा, जिसकी वजह से उत्तर भारत में कांग्रेस का लगभग सूपड़ा साफ हो गया था। पूरी तरह से कांग्रेस उत्तर भारत के राज्यों से बाहर हो गई थी। इसमें देखें अगर हम बात करें कांग्रेस की कि कांग्रेस उत्तर भारत के किन किन स्टेटों में एक भी सीट नहीं पा सकी, तो उसमें बिहार, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा और पंजाब ऐसे स्टेट थे जहां कांग्रेस को एक भी सिंगल वन सीट भी नहीं मिल पाई थी लोकसभा की। तो उत्तर भारत में ये नतीजे नज़र आए। हालांकि साउथ इंडिया में काफ़ी सारे ऐसे हिस्से थे जहाँ तक आपातकाल के प्रभाव इतने ज़्यादा नेगेटिव नहीं पहुँच पाए थे या वहाँ तक आपातकाल के नकारात्मक जो प्रभाव थे वहाँ इतना काम नहीं कर पाए, जिसकी वजह से उन्नीस सौ सतहत्तर के जो लोकसभा चुनाव थे उनमें भी कहीं ना कहीं इस तरह की चीज़ें सरकार के खिलाफ नहीं हो पाई थी। आइए अब हम बात कर लेते हैं कि 1977 के चुनावों के बाद किस तरीके से जनता पार्टी की सरकार ने काम किया। देखिए 1977 की सरकार जब बनी तो ये गठबंधन की सरकार थी और गठबंधन की सरकार में खींचतान का दौर उस समय शुरू हुआ। उस समय हमारा लोकतंत्र, भारतीय लोकतंत्र गठबंधन की सरकारों से बहुत ज़्यादा फैमिलियर नहीं था। ये पहली बार ऐसा हो रहा था कि राष्ट्रीय स्तर पर लोकसभा में कोई ऐसी सरकार आई जो गठबंधन के तौर पर जिसने सरकार निर्मित करने का प्रयास किया था। इसमें देखें, मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह और बाबू जगजीवन राम, ये ऐसे लोग थे जो कि प्रधानमंत्री पद पर पद पाने के लिए उस होड़ में शामिल हुए। और मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह और बाबू जगजीवन राम जब तीनों मिलकर प्रधानमंत्री पद बन पाने के लिए होड़ में शामिल हो गए तो कहीं ना कहीं खींचतान होना ज़रूर लाजमी थी और ऐसे में खींचतान हुई भी। हालांकि मोरारजी देसाई के नेतृत्व में सरकार का गठन भी हुआ, मोरारजी देसाई के नेतृत्व में आ, सरकार बनी, लेकिन 18 महीने के अंदर ही, मात्र डेढ़ साल ही मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री रह पाए और सरकार 18 महीने में अपना बहुमत खो दिया सरकार ने। लेकिन इसके बाद जब महागठबंधन जनता सरकार ने, मोरारजी देसाई के नेतृत्व वाली जो सरकार थी वो अपना बहुमत खो गई थी, तो कांग्रेस के समर्थन से दोबारा एक सरकार बनी जिसमें चौधरी चरण सिंह प्रधानमंत्री बने थे। लेकिन फिर दोबारा से कांग्रेस के समर्थन के बावजूद चौधरी चरण सिंह के प्रधानमंत्री बनने के साथ जो सरकार बनी वो बहुत ज़्यादा सक्सेस नहीं रह पाई और वो सरकार चौधरी चरण सिंह के नेतृत्व में जो सरकार बनी वो तो मात्र चार महीने तक ही सत्ता में रह पाई थी। यानी कहने का मतलब ये है कि चौधरी चरण सिंह एक ऐसे प्रधानमंत्री रहे जो सिर्फ चार महीने तक ही सरकार चला पाए। तो ये जनता पार्टी का कार्य करने का तरीका था और इतनी जल्दी जल्दी से प्रधानमंत्री चेंज हुए दोनों। इसके बाद फाइनली ऐसा लगने लगा कि दोबारा से चुनाव कराया जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए जनवरी 1980 में लोकसभा के लिए नए सिरे से चुनाव कराने की घोषणा की गई ताकि भारतीय लोकतंत्र के लिए नए सिरे से संसद के चुनाव कराए जा सकें और सरकार का निर्माण हो सके। तो ये पूरे राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान घटित हुई चीज़ें थीं और 1975 के आपातकाल के बाद की राजनीति पर हमने चर्चा की। यदि आपको मेरे द्वारा वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट कर कर बताएं। साथ ही साथ लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।